jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। 28 और 29 मार्च को देशव्यापी हड़ताल। 28 और 29 मार्च की देशव्यापी हड़ताल को लेकर ट्रेड यूनियन पूरी तैयारी में है। रामगढ़ के उरीमारी चेक पोस्ट पास यूनाइटेड कोल वर्कर यूनियन के क्षेत्रीय कार्यालय में यूनियन की जीबी मीटिंग हुई। बैठक में मुख्य अतिथि एटक के राष्ट्रीय अध्यक्ष रमेंद्र कुमार मौजूद थे। इस अवसर पर रमेंद्र कुमार ने कहा कि केंद्र सरकार किसान मजदूर विरोधी सरकार है। श्रम कानून को संशोधन कर सरकार मजदूरों के हक अधिकारों को छीनना चाहती है। सार्वजनिक उपक्रमों को निजीकरण या बेचकर पूंजीपतियों के हित में सरकार काम कर रही है। किसानों मजदूरों को अपने हक अधिकारों के लिए सजग रहने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि 28 और 29 मार्च की देशव्यापी हड़ताल को सफल और ऐतिहासिक बनाकर केंद्र सरकार की मजदूर किसान विरोधी नीति का जवाब देना है। Jharkhand में दो महीने में छत्तीस हजार शिक्षकों की होगी बहाली। Jharkhand में सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। राज्य में जल्द ही साठ हजार शिक्षकों की बहाली की जाएगी। इसके लिए Jharkhand सरकार की ओर से तैयारी तेज कर दी गई है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि अगले दो महीने में छत्तीस हजार शिक्षकों के रिक्त पदों को भरा जाएगा। साथ ही अन्य पदों के लिए भी बहाली की प्रक्रिया जल्द ही शुरू की जाएगी। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि Jharkhand में शिक्षकों के साठ हजार पदों का सृजन किया जाएगा। पहले फेज में दो महीने के अंदर छत्तीस हजार शिक्षकों की बहाली की जाएगी। उन्होंने बताया कि इस मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बात हो चुकी है। आय से अधिक संपत्ति मामले में बंधु तिर्की पर फैसला कल। Ranchi सिविल कोर्ट स्थित सीबीआई के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की अदालत में मांडर विधायक सह कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की पर 28 मार्च को फैसला सुनाया जाएगा। Jharkhand के पूर्व मंत्री बंधु तिर्की पर छह लाख अट्ठाईस हजार छः सौ अंठानवे रुपये आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। इस मामले में पहले एसीबी में केस दर्ज किया गया था। इसके बाद सीबीआई ने 2010 में बंधु तिर्की पर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का केस दर्ज किया था। झारखंड पंचायत चुनाव की संभावित तिथि 25 अप्रैल बाद। स्कूलों में होने वाली नौवीं, मैट्रिक और इंटर की परीक्षा समाप्त होने के बाद ही पंचायत चुनाव कराया जाएगा, क्योंकि स्कूलों में ही मतदान केंद्र बनाए जाते हैं। ऐसे में परीक्षा के दौरान चुनाव कराने के लिए स्कूल भवनों को लेना संभव नहीं होगा। वहीं परीक्षा के दौरान शिक्षकों की भी ड्यूटी रहती है, जबकि शिक्षकों को पंचायत चुनाव कार्य में लगाया जाता है। बता दें, इस पर राज्य निर्वाचन आयोग मंथन कर रहा है। आयोग सभी तरह की परीक्षाओं का शेड्यूल देख रहा है। जब स्कूल और शिक्षक खाली होंगे तभी चुनाव कराया जा सकता है।
कस्तूरबा स्कूल के शिक्षकों के मानदेय में 20 प्रतिशत वृद्धि। राज्य के 203 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय और संतावन झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय के शिक्षकों के मानदेय में 20 प्रतिशत की वृद्धि की गई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना ने इसे लेकर पत्र जारी कर दिया है। परियोजना निदेशक द्वारा जिले को भेजे गए पत्र में विद्यालय के पूर्णकालिक व अंशकालिक शिक्षकों के मानदेय में 20 प्रतिशत की वृद्धि की जानकारी दी गई। बता दें, मानदेय बढ़ोतरी 1 अप्रैल 2021 से ही प्रभावी होगी। Jharkhand में बिजली संकट। Jharkhand में पिछले दो दिनों से बिजली संकट गहराया गया है। राज्य में तीन तीन पावर प्लांट से उत्पादन ठप हो गया है, इस कारण यह स्थिति बनी है। स्थिति ऐसी है कि राजधानी में शनिवार को दिन भर लोड शेडिंग होती रही, हालाँकि देर शाम स्थिति सुधर गई। वहीं लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, खूंटी, जमशेदपुर, चाईबासा, गढ़वा, पलामू, लातेहार और संथाल परगना के इलाकों में जमकर लोड शेडिंग हुई है। बता दें, राज्य में टीवीएनएल की एक यूनिट शुक्रवार की रात ठप हो गई, इस कारण एक ही यूनिट चल रही थी। कला संस्कृति के संरक्षण के लिए सामूहिक प्रयास जरूरी, शिक्षा मंत्री। Jharkhand के बोकारो जिले के नावाडीह प्रखंड की बिरनी पंचायत के मंझली टाण गांव के समीप खेल मैदान में नवयुवक समिति सह युवा साथी द्वारा आयोजित सातवां Jharkhand महोत्सव का उद्घाटन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने किया। उन्होंने कहा कि कला संस्कृति के संरक्षण के लिए सामूहिक प्रयास करना होगा। प्रसिद्ध नटुआ बाज श्यामलाल महतो ने अखरा पूजा कर Jharkhand की भाषा व कला संस्कृति उत्सव प्रतियोगिता की शुरुआत की। प्रतियोगिता में Jharkhand समेत पश्चिम बंगाल एवं उड़ीसा के लोक कलाकारों ने नटुआ, पाइका, झूमर एवं छऊ नृत्य का प्रदर्शन कर ग्रामीणों को झूमने पर मजबूर कर दिया। गढ़वा बस स्टैंड का 2.87 करोड़ से होगा जीर्णोद्धार। गढ़वा जिला मुख्यालय के सोनपुरवा स्थित अंतर्राज्यीय पालिका परिवहन बस पड़ाव की बदहाली अब दूर होगी। इसका 2.87 करोड़ की लागत से जीर्णोद्धार होगा। मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर के अनुसार उनके प्रयास से तेरहवें एवं पंद्रहवें वित्त मद की राशि से जीर्णोद्धार की प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान कर दी गई। शीघ्र ही टेंडर की प्रक्रिया पूर्ण कर कार्य प्रारंभ किया जाएगा। बता दें, नए प्राकलन के अनुसार बस स्टैंड में दुकान निर्माण, दो पहिया तथा तीन पहिया वाहनों की पार्किंग सहित अन्य सुविधाएँ उपलब्ध होगी। राज्यपाल रमेश बैस ने नेतरहाट में सूर्योदय का नजारा देखा। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस सपरिवार दो दिवसीय नेतरहाट दौरे पर हैं। लातेहार जिले के प्रसिद्ध नेतरहाट स्थित मैग्नोलिया पॉइंट से शनिवार को सूर्यास्त का नजारा देखने के बाद रविवार को राज्यपाल ने सूर्योदय का अद्भुत नजारा देखा। इस अनुपम दृश्य को उन्होंने अपने कैमरे में भी कैद किया। राज्यपाल के दौरे को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
श्रावणी मेला और भादो मेला के लिए तैयारी। आगामी श्रावणी व भादो मेला में देवघर नगर निगम सफाई कार्य के लिए क्षेत्र को आठ जोन, सब जोन व गैंग का निर्धारण कर काम करेगी। निर्धारित व प्रस्तावित आठ जोन में बाबा मंदिर, मानसरोवर फुट ओवरब्रिज, शिवगंगा पूर्व तट, बीएड कॉलेज, कंजर्वेंसी डिपो, नंदन पहाड़ चौराहा, सिंघवा व आचार्य नरेंद्र देव भवन जसीडीह शामिल हैं। बता दें, जोन के अंदर कुल चौहत्तर सब जोन की व्यवस्था की गई है। सब जोन के अंदर सफाई गैंग की व्यवस्था की गई है। नगर निगम एवं कार्य एजेंसी प्राइवेट द्वारा निर्धारित जोन के तहत 24 ट्रैक्टर एवं 40 डिपर द्वारा कचरे के उठाव की व्यवस्था की गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर बरसे बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने एक बार फिर साहेबगंज मनिहारी फेरी घाट जहाज हादसे को उठाते हुए भ्रष्टाचार के पूरे तंत्र पर निशाना साधा है। बाबूलाल ने इस प्रकरण में स्थानीय उपायुक्त की संदिग्ध भूमिका को उजागर करते हुए उन्हें तत्काल बर्खास्त करने और पूरे मामले की सीबीआई जांच की मांग की है। रविवार को भाजपा प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से बातचीत में मरांडी ने राज्य सरकार को चेताते हुए कहा कि वे इस मामले की जांच करा कर रहेंगे, चाहे उन्हें किसी भी स्तर तक जाना पड़े। बता दें कि बाबूलाल मरांडी ने 25 मार्च को घटना के अगले दिन विधानसभा में भी इस मामले को उठाया था। फिर बढ़ी पेट्रोल डीजल की कीमतें। सरकारी तेल कंपनियों ने आज भी पेट्रोल और डीजल के नए रेट जारी कर दिए हैं। पेट्रो उत्पादों के मूल्य महंगाई के रेसिंग ट्रैक पर लगातार सरपट चाल से दौड़ लगा रहे हैं। इसके रेट में वृद्धि लगातार जारी है। बता दें, रविवार 27 मार्च को राजधानी Ranchi में इनकी कीमतों में फिर से क्रमशः इक्यावन और अंठावन पैसे की वृद्धि हुई। देखा जाए तो छः दिन के अंतराल में पांचवी बार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े हैं। जेईई मेंस परीक्षा पर संशय। जेईई मेंस 2022 के लिए आवेदन प्रक्रिया 31 मार्च को समाप्त हो जाएगी। इंजीनियरिंग के इच्छुक उम्मीदवार वेबसाइट पर लॉगिन कर सकते हैं और जेईई मेंस आवेदन पत्र भर सकते हैं। बता दें, एक बार आवेदन पत्र जमा करने के बाद प्रशासन निकाय राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी जेईई मेंस 2022 पंजीकरण फॉर्म में किसी भी सुधार की अनुमति नहीं होगी। बता दें, जेईई मेंस 2022 जो 21 अप्रैल से 4 मई के बीच आयोजित होने वाला है, शिफ्ट में आयोजित किया जाएगा। वैकल्पिक प्रश्न जो पिछले साल पेश किए गए थे वे जेईई मेंस 2022 में मौजूद रहेंगे। सीसीएल अधिकारी से ठगी करने वाला साइबर गिरफ्तार। झारखंड पुलिस के अपराध अनुसंधान विभाग के अधीन संचालित साइबर अपराध थाने की पुलिस ने चौंसठ लाख पचासी हजार छः सौ बानवे रुपये की ठगी मामले में नई दिल्ली से एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
गिरफ्तार आरोपित संदीप कुमार उर्फ संदीप सैनी है। साइबर अपराध थाने की पुलिस ने उसे नई दिल्ली स्थित कल्याणपुरी से गिरफ्तार किया। उसका पूर्व आपराधिक इतिहास भी पाया गया। वह पूर्व में मुरादाबाद से भी साइबर अपराध के मामले में गिरफ्तार कर जेल भेजा गया था। 720 आईटीआई अनुदेशकों की बहाली। राज्य के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में अनुदेशकों की बहाली के लिए अगले माह के पहले सप्ताह में प्रक्रिया शुरू होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग इस प्रतियोगिता परीक्षा के लिए विज्ञापन जारी करने की तैयारी कर रहा है। राज्य सरकार के श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग ने कुल 720 पदों पर नियुक्ति की अनुशंसा आयोग को भेजी है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग इन पदों पर नियुक्ति के लिए जून के पहले सप्ताह में प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन करेगा। यह परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड होगी। विज्ञापन के साथ ही इस परीक्षा के पैटर्न व सिलेबस की जानकारी अभ्यर्थियों को दी जाएगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.